Hello viewers, welcome back. ये देखिए, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक मज़ेदार सी और बहुत ही सिंपल सा बनने वाला मटर का पुलाव। चलो देखिए इसको कैसे बनाते हैं। मटर पुलाव बनाने के लिए व्यूवर्स आपके पास जो भी चावल है आप वो ले लें और जितने भी आपने बनाने उतने ले लें। मैंने ये एक कप लिया है, चार कप का मेज़रमेंट मैंने लिया और मैंने इसको एक घंटे के लिए चावल को अच्छे से वॉश करके भिगो के रख दिया था। चावल जब भी बनाए हमेशा भिगो के बनाए, बारीक बनेगा और खिला खिला बनेगा। उसके बाद मैंने इसको ड्रेन कर लिया ताकि जो इतना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। अब मैंने इसके लिए लिए है फ्रोज़न मटर। मटर ये वैसे मैंने घर के ही हैं, निकाल के रखे हुए थे स्टोर करके, इनको मैंने अच्छे से धो लिया है। जो भी बर्फ़ जम जाती है तो थोड़ी देर के लिए आप ताज़े पानी में इनको भिगो के रख दें तो ये नॉर्मल हो जाते हैं। और इसको मैंने पानी से अलग कर लिया। मैंने cooker लिया, cooker में मैंने मैं ऐड किया है घी और इसमें मैंने लिया है jeera, tej patta. इसमें आप कोई भी खड़ा मसाला डालना सकते हैं, लौंग, काली मिर्च, कुछ भी आप डालना सकते हैं, डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा बारीक कट के लिए लिया है अदरक। इसमें मैं ऐड करूँगी degi mirch, ऑप्शनल है, और मैं ऐड करूँगी garam masala, ये भी ऑप्शनल है। अब इसको थोड़ा सा कलर आने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी। मैंने ऐड किया है डेढ़ गुना पानी, जितना भी मेरा चावल था, जैसे कि चार चार कप मैंने लिया है तो एक कप का डेढ़, तो उस हिसाब से मैंने डेढ़ कप के हिसाब से पानी ऐड किया है। और जैसे कि मैंने इसको भिगो के रखा था एक घंटे के लिए, तो मैंने आधा कप पानी कम लिया है। बॉईल आने देंगे। बॉईल आने के बाद ये देखिए मटर को और चावल को मैंने इकट्ठा ही करके इनका पानी ड्रेन कर दिया था। अब मैं अपने इसमें बॉईल किए हुए पानी में इसको डाल दूँगी और इसको अच्छे से मैं इसको मिला दूँगी। उसके बाद अपने टेस्ट के हिसाब से आप नमक ऐड करें। इस स्टेज पर आप नमक ऐड करें और अच्छे से घोल के फिर आप थोड़ा सा टेस्ट कर सकते हैं नमक। यहाँ से आपको थोड़ा आइडिया मिल जाएगा, कम ज़्यादा हल्का सा आपको जो ठीक लगे ना उससे हल्का सा आप थोड़ा सा करारा रखें, टेस्ट अच्छा लगेगा हल्का सा करा। इसमें मैंने लाल मिर्च ऐड नहीं किया, आप खाते हैं तो आप लाल मिर्च इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसको बंद कर दूंगी और सिर्फ हमने इसमें सिर्फ एक विज़ल लगानी है, एक और ख़ुद ही इसको स्टीम को निकलने देना है, हमने निकालना नहीं है। ये देखिए व्यूवर्स, एक सीटी लगने के बाद हम अपने cooker को ओपन करेंगे और ज़्यादा कड़छी इसमें बिल्कुल भी नहीं चलाए, चावल आपका टूट जाएगा। आप हाथों की हेल्प से और कड़छी का यूज़ करें तो बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से। उसके बाद आप इसको पाँच मिनट के लिए रख दें, हल्का सा खोल के कि जितनी भी इसकी एक्स्ट्रा स्टीम है वो निकल जाए और चावल आपका एकदम खिला खिला बने। और ये देखिए व्यूवर्स, मैं आपको निकाल के इसको सर्व करके दिखाती हूँ। चावल हमारा कितना अच्छा, कितना बारीक बना हुआ है। और व्यूवर्स, ये पुलाव कुछ ही मिनट में फटाफट से बन के ready हो जाता है और खाने में इतना टेस्टी लगता है। इसको आप दही के साथ खाएं, लंच में ले, डिनर में ले, इसको आप पुदीने की चटनी के साथ खाएं ना तो सो यम। और I hope viewers ये recipe आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगे तो like, share and subscribe ज़रूर करें। सेम मेथड से, सेम तरीके से आप भी बना के देखें, आपको डेफिनेटली ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और तो व्यूवर्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।